आदरणीय भगवान, बजाज की CNG बाइक लॉन्च होने के पहले से मैं CNG पर बहुत बुलिश हूं, क्योंकि मेरा मानना रहा है कि हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल की ज़रूरत तो रहेगी ही रहेगी, लेकिन CNG, पेट्रोल डीजल की गाड़ियां एवं कोल का धंधा कभी बंद नहीं होगा। यही कारण है कि IGL हो अथवा Coal India हो, दोनों ही मैंने अपने क्लाइंट्स को रिकमेंड किए हुए हैं, करता रहता हूं। अब आप देख लीजिए IGL पर दिग्गज ब्रोकरेज यूबीएस ने टारगेट बढ़ा दिया है, 700 का टारगेट दिया है IGL पर। आज परिणाम स्वरूप IGL टॉप गेनर्स में शुमार है। IGL 700 रुपए तक पहुंच सकता है, 500 रुपए के लेवल से चढ़कर 30% की गुंजाइश IGL में है। तो हमने यूबीएस से पूछा कि जनाब कारण भी बताते जाइए, तो यूबीएस का कहना है कि CNG की बिक्री बढ़ रही है, CNG में जो नेटवर्क है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो खड़ा कर रही है IGL। अलग-अलग शहरों में IGL अपना नेटवर्क विस्तार कर रही है। महोदय, आप में से जो मेरे क्लाइंट्स हैं उन्हें अच्छे से याद है, मैंने आपसे पहले कहा था कि जब नेटवर्क एक्सपेंशन होगा, जब ऐसी खबरें छपेंगी, उसके पहले ही IGL के शेयर चढ़ चुके होंगे। आज आप देख लीजिए उड़ान चालू हो गई। ये तो IGL का धंधा हो गया CNG डिस्ट्रीब्यूशन का, लेकिन दिल थाम के सुनिएगा महोदय, IGL Coal India के साथ मिलकर कोल गैसीफिकेशन भी कर रही है। अब कोयले की खुदाई करने वाले जमाने चले गए, सीधा जमीन में दबे हुए कोयले को गैस में कन्वर्ट कर दिया जाता है। Coal India ने IGL के साथ जॉइंट वेंचर भी बना लिया है। अब तो वेस्ट बंगाल में जो प्रोजेक्ट है उसके लिए एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट भी मंगा लिए गए हैं टेक्नोलॉजी लाइसेंसर के द्वारा। तो इस प्रकार आप देख लीजिए, ये कंपनियां सस्ते दाम में मिलने वाली, अधिक डिविडेंड देने वाली कंपनियां अपना कायाकल्प कर रही हैं, गुजरते हुए समय के साथ नए बिजनेसेस में एंटर कर रही हैं, जिससे इनके वैल्यूएशन जो सस्ते हैं वो महंगे होना सिर्फ गुजरते हुए समय का सवाल है। इसलिए Coal India हुआ अथवा IGL है, दोनों ही मैं अपने क्लाइंट्स को रिकमेंड करता रहा हूं, करता रहूंगा। यदि आपको भी इस तरह के हाई डिग्री ऑफ सेफ्टी वाले स्टॉक्स में निवेश करना है तो देरी किस बात की, अपनी सेवा का एक अवसर मुझे ज़रूर दीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइएगा श्रीमान।